पास्ता वो भी कुकर में बनाया है कभी आपने? चलो मैं बताती हूँ कैसे बनता है। बहुत झटपट बनेगा, बहुत स्वादिष्ट बनेगा, बिल्कुल ऐसा बनेगा जैसे कि बाज़ार में मिलता हो। तो इसके लिए हम प्याज कट कर लेते हैं, हरी मिर्ची कट कर लेते हैं, टमाटर कट कर लेते हैं। वेजेस आप जो डालना चाहिए आप उस हिसाब वाले अपनी वेजेस डाल सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने वेजेस को कट किया। अब कुकर में मैंने डाला है तेल। तेल डालने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं प्याज। प्याज मैंने थोड़ी ज़्यादा लिए क्योंकि मुझे बनाना है पास्ता अच्छा चटपटे वाला, तो मैंने इसमें प्याज डाल दिए हैं। अब हरी मिर्ची डालेंगे, अच्छे से हम इन सभी को पका लेंगे। तो और उसके बाद मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं, टमाटर भी अच्छे से पकाएंगे। अगर पास्ता आपने एक बार ऐसे बना लिया ना तो ये टाइम सेविंग प्रोसेस भी है और बहुत स्वादिष्ट भी बनता है और झटपट भी। ये कि जब भी आपको लगे कि कुछ झटपट बनाना है तो आप ऐसे बनाएं, मैगी से भी जल्दी बन जाएगा, सच्ची बता रही हूँ। तो इसके लिए फिर हम रेगुलर मसाले डाल रहे हैं, हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर। अब इनको भी हम अच्छे से पका लेंगे क्योंकि ये वाला प्रोसेस है ना टाइम सेविंग प्रोसेस है और झटपट से बनने वाला है और बहुत स्वादिष्ट भी बनता है। अब मैं कुछ सॉस सॉस डालूंगी इसमें। सबसे पहले तो मैंने टमाटो सॉस डाली है और ये आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना आप पास्ता बनाएं उस हिसाब से आप सॉसेज डालिए। अगर आपको ज़्यादा खट्टा चाहिए तो सॉसेज थोड़ी बढ़ा दीजिए। अब मैंने इसमें पास्ता सॉस डाल दी है और पास्ता सॉस डालने के बाद अच्छे से इसको भी हम पका लेते हैं। अब इसमें हम सीधे डालेंगे मैक्रोनी। ये देखिए मैक्रोनी हमने सारी इसके अंदर डाल दी है। आप पास्ता बोले मैक्रोनी होती है तो दोनों चीज़ सेम ही है। अब इसमें पानी, पानी इस हिसाब से डालना है कि हमारे सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो डूब जाएं पानी में और थोड़ा सा पानी ऊपर आ जाए। और अब इसमें मैं डालती हूँ नमक। ये वाला जो ऑप्शन है ना ये बहुत अच्छा है। अब मैंने इसमें डाला है कुछ पास्ता मसाला। तो जितने आप पास्ता बना रहे हो, जिस क्वांटिटी में बना रहे हो उस हिसाब से आप इसमें पास्ता मसाला डालो। तो मैंने तीन चार पास्ता मसाला के पैकेट डाले हैं क्योंकि मैं थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा में बना रही हूँ। जिस हिसाब से जैसे एक कटोरी पास्ता है तो इसमें एक कटोरी आप पैक, एक पैकेट आप इसमें पास्ता मसाला का डालें। दो कटोरी पास्ता है तो दो कटो दो पैकेट मस, पास्ता मसाला डालें। अब मैंने पास्ता मसाला को अच्छे से इसमें कर दिया है मिक्स। और अभी तो इसमें बहुत कुछ जाना बाकी है। अभी मैं जिंजर और गार्लिक का पेस्ट डाल रही हूँ जिससे इसका टेक्सचर बढ़ जाए, स्वाद का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद मैंने इसमें डाला है चीज़। तो चीज़ ये कि पिघल जाएगा, फ्रिज में ये बिल्कुल टाइट हो गया था तो मैंने इसको बड़े टुकड़ों में काट के डाल दिया। और वैसे भी आ, कुकर में तो सब कुछ गर्म होके पिघल ही जाता है, तो मैंने इसमें चीज़ डाल दिया। चीज़ डालना तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि पास्ते में जो चीज़ का स्वाद आता है ना उसी से तो पास्ता हमारा बहुत स्वादिष्ट लगता है। अब मैंने चीज़ को अच्छे से पिघला दिया है और बच्चे ऐसे खड़े हो रहे हैं, खड़े होके मेरे साइड देख के जा रहे हैं कि बस मम्मी अभी बना दे, अभी बना दे, अभी खा ले, और मेरे साथ हेल्प भी करवा रहे हैं। मैंने कुछ इसमें डाले हैं यहाँ पे मक्का के दाने और अब ये लीजिए ऑलमोस्ट हमारी चीज़ें सब जा चुकी हैं इसके अंदर और अब हम ढक्कन लगा देते हैं और इसमें दो या तीन सीटियाँ लगाएँगे तो हमारा पास्ता बनके तैयार हो जाता है। ये देखिए हमारा पास्ता बनके तैयार है। ना पानी इसमें ज़्यादा है, ना पानी इसमें कम है। दो सीटियाँ लगवा लीजिए, आपका पास्ता बिल्कुल बन जाएगा। कुकर टू कुकर हो जाता है कभी कभी हमें तीन सीटी भी लगवानी पड़ जाती है, लेकिन हमारे वाले कुकर में दो सीटियाँ लगवाएँ तो बन के तैयार है। तो मैंने चेक किया तो बिल्कुल रेडी था। अगर आपको लगता है कि कुछ हार्ड है तो आप एक सीटी और थोड़ा सा पानी डाल के लगवा लीजिए, बहुत स्वादिष्ट बनता है। मैंने खाया, वाह बिल्कुल परफेक्ट है, बच्चों को बहुत पसंद आया है ना। कितना आसान बनाना पास्ता, बिल्कुल आसान सी रेसिपी है, आपको कोई नहीं बताएगा इतनी आसान रेसिपी। तो इसको शेयर ज़रूर कर दीजिए, अभी कर दीजिए शेयर, भूल ना जाना। और घर पे बना के ज़रूर देखना, पास्ता इस स्टाइल में बहुत टेस्टी बनेगा, झटपट बनेगा, जल्दी बनेगा, टाइम सेविंग होगी आपकी। फिर उसके बाद मैंने बच्चों को सर्व कर दिया। कौन सी सिटी से देख रहे हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और पास्ता किस किस को पसंद है। मैंने इसमें मेयोनीज़ नहीं डाली, मेयोनीज़ थोड़ी बच्चों के लिए ख़तरनाक होती है, बच्चों क्या सभी के लिए ख़तरनाक है, इसलिए मैंने मेयोनीज़ नहीं डाली है और मैंने इसमें सिर्फ चीज़ डाला है। और ये लीजिए हमारा पास्ता बनके रेडी है। सब बच्चों को मैं सर्व कर रही हूँ और ख़ुद भी खाऊंगी क्योंकि मुझे भी बहुत पसंद है। मैं डेली नहीं खाती, मतलब महीने में एक दो बार तो चल सकता है, क्योंकि ये वाला कॉन्टिनेंटल फूड थोड़ा अवॉइड करें तो ये अच्छा है। पर फिर भी बच्चों के स्वाद के लिए रोटी खाते खाते कहते हैं हम पक जाते हैं तो कुछ अलग बनाओ, तब मैं ये बना देती हूँ। तो कैसा लगा पास्ता कमेंट।